Hey guys, welcome back to my channel, this is PrayerPlayer and तुम सबका है स्वागत। तो गाइस आज हम बात करेंगे PS5 INDIA की एक और छोटी सी गुड न्यूज़ आई है। अब आजकल काफ़ी गुड न्यूज़ आ रही है जो कि एक अच्छी बात है, एक पॉजिटिव साइन है PS5 INDIA RESTOCK के लिए। So will talk about that. And guys आगे बढ़ने से पहले thank you for all your love and support. हमारे 1600 ऑलरेडी क्रॉस हो चुके हैं, हमारा नेक्स्ट टारगेट है 1700 और ये आप ही लोग कर सकते हो। बस कर दो गाइज, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो, क्योंकि हमारा जो I guess 67% लोग अनसब्सक्राइब्ड हैं जो व्यूअर्स हैं। तो यार प्लीज़ सब्सक्राइब करो गाइज, अपना सपोर्ट दिखाओ, क्योंकि आगे और भी giveaways होंगे, शायद टू के पे करेंगे, क्योंकि हमारा जो मोटो है let's get back to the community, उसी के तहत मैं करता हूँ। तो बस कर दो यार। और अगर तुम लोग नए हो, तुमने अब तक डिस्कॉर्ड सर्वर ज्वाइन नहीं किया PrayerPlayer का, तो जाओ ज्वाइन करो, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, go check it now, member बनो और बातें करो। सो गाइज आज का जो न्यूज़ है वो है ये PS5 INDIA restock quantity to be substantial sources. तो ये काफ़ी एक गुड न्यूज़ है। और इससे पहले जो मैंने गुड न्यूज़ कवर करी थी एक्चुअली कि अप्रैल एंड में uh, मुझे दो तीन रिटेलर्स ने बोला है कि दे आर प्रिटी श्योर कि अप्रैल एंड में स्टॉक आ रहा है, स्टॉक आ रहा है, स्टॉक आ रहा है। सो यार उसके बाद ये काफ़ी सही न्यूज़ है कि जो पहले बहुत सारी खबरें आई थी, बहुत सारे रूमर आए थे कि PS5 INDIA का जो रीस्टॉक क्वांटिटी होगा वो बहुत कम होगा। खुद सोनी नहीं एक्चुअली IGN नहीं पब्लिश किया था, ऋषि अलवानी उसके एडिटर थे, और उन्होंने बोला था कि उस पर कुछ 50 टू 60% का उस पर कट होगा इंडिया के रीस्टॉक जो भी आने वाला है सेकंड। तो बट ये जो न्यूज़ है ये मुझे लगता है उसको गलत साबित करती है, और ये काफ़ी गुड न्यूज़ है PS5 INDIA restock के लिए कि quantity to be substantial enough to go around sources. इसके सोर्सेज अभी क्लियर नहीं है, बट uh, इसमें ये लिखा है कि जो स्टॉक है जो पहले से आया था और वो अब से काफ़ी ज़्यादा होगा, और uh, पहले एक्चुअली 4000 के आसपास आया था, वो सारा 4000 पूरे कस्टमर्स में नहीं बटा था। कुछ क्या करता है सोनी अपने पास रख लेता है, जैसे ऐसे मान लो आपका कुछ ख़राब हो गया माल पानी, तो वो उसको ठीक करता है वो, या तो वो उसको रिपेयर करके वो नया, तो वैसे ही सेम चीज़ कुछ लोग एक दो आर्टिकल कह रहे हैं कि शायद उसका डबल आएगा, let's see seven to eight thousand, but stock stock quantity to be substantial. तो ये काफ़ी सही चीज़ है। और अगर मैं तुम्हें यहाँ पे दिखाऊँ तो यहाँ पे लिखा है Sony seems to have held back with its PS5 allotment to store. What this means is there should be unit from the first PS5 shipment as well as new stock expected soon. तो गाइज ये सारी चीज़ें यही प्रेडिक्ट करती हैं कि PS5 INDIA का रीस्टॉक बस I guess होने ही वाला है। और यहाँ भी मेंशन है, sources familiar with the company plan tell IGN India that when the PS5 eventually get gets restock. So guys actually तुम लोग मानोगे नहीं, मैंने भी PlayStation India head को मेल डाली थी, मेरी उनसे बात एक्चुअली काफ़ी पहले हुई थी। He is a nice guy, he is a very genuine man, और मुझे अब तक उनका रिस्पॉन्स नहीं मिला है। मैं भी उनसे बात करने की कोशिश में लगा हुआ हूँ। तो मुझे मैंने भी एक्चुअली इसी के टॉपिक के लिए PS5 INDIA restock के लिए मैंने उनको मेल डाली है, तो अभी उनका रिस्पॉन्स आया नहीं है, तो लेट्स सी कब उनका रिस्पॉन्स आता है, मैं उनको दोबारा बात करने की उनसे कोशिश करूँगा। तो गाइज़ ये सारी न्यूज़ यही प्रेडिक्ट करती हैं कि PS5 INDIA RESTOCK के क्वांटिटी काफ़ी अच्छे खासे होंगे। पहली न्यूज़ आई थी कि 75% कट होगा, बट अब जो न्यूज़ आई है लोग कह रहे हैं कि काफ़ी सही चीज़ है। और इसमें एक और चीज़ मेंशन करी है कि सोनी क्या चाहती है कि उसके जो PS5 हैं वो बोनाफाइड बायर्स के पास पहुँचें, ना कि स्कैल्पर्स के पास। क्योंकि पहले क्या हुआ था, सिर्फ 4000 के आसपास स्टॉक आए थे और उसमें से कुछ ही बिकने के लिए थे, तो वो कुछ लोगों को मिले और कुछ ने उसको स्कैल्प कर लिया और उसको हाई प्राइस में स्कैल्पिंग होने लगी और स्कैल्पर्स बहुत सारे हो गए। तो while this could leads to a fewer retailer have official unit of the PS5 because of this, it also means that genuine store should have more PS5 to sell at fair price. तो यहाँ पे ये मेंशन किया है कि जेन्युइन जो स्टोर हैं वो ज़्यादा PS5 को बेच पाएंगे फेयर प्राइसेस पे। जेन्युइन स्टोर्स का मतलब वो स्टोर जो सोनी के एक्सक्लूसिव शोरूम है, जो एक्सक्लूसिव सेंटर है, ऑफिशियल सेंटर, उनके पास ज़्यादा स्टोर आएगा, बजाय कि वो जो थर्ड पार्टी जो स्टोर होते हैं उनके पास कम स्टॉक आएगा, जैसे कि कार्ला इलेक्ट्रॉनिक्स। तो भैया उनसे बच के। और तो लेट्स सी गाइज, ये दोनों चीज़ें काफ़ी पॉजिटिव हैं जो मैंने लास्ट कवर करी थी। और ये यहाँ पे although Sony does not comment on PS5 restock, let's see. मैं अभी तक मुझे मैंने मैं भी खुद भी बात करने की ट्राई कर रहा हूँ, मुझे अब तक कोई अपडेट नहीं मिला है। और इसमें जो सेकंड जो हमारा टॉपिक है वो है PS5 India restock date April 2021। तो गाइस बहुत सारे लोग यही कह रहे हैं कि मिड अप्रैल और अप्रैल एंड में अनाउंसमेंट होगी, अप्रैल में आने की बहुत सारी उम्मीद है। तो लेट्स सी, मैंने भी दो तीन रिटेलर से बात करी थी and they are pretty sure कि अप्रैल में स्टॉक आ रहा है। So let's see guys. But मैं एक चीज़ तुम लोग को बताना चाहूँगा, यहाँ पे ऋषि अलवानी का ट्वीट है, some of the some from the first lot are waiting to sold as per the story, no ETA clarity if new shipment is in the country right now. तो I don't know ये ट्वीट क्या प्रेडिक्ट करता है, बट uh, इसका ये मतलब है कि no ETA and there is no clarity if new shipment, जो भी नया PS5 India restock है वो इस कंट्री में अभी तक आया है नहीं आया है। But I don't know, I guess PS4 तो आ चुका है और वो बिक भी रहा है। सो, मेरे हिसाब से I guess रास्ते में होगा या जस्ट पहुंचने वाला होगा। तो लेट्स सी गाइज, और इसको लॉकडाउन कितना अफेक्ट करता है उस पर भी बात करेंगे उस शायद आने वाली वीडियो में। तो आई होप आई होप ये दो जो वीडियो आई हैं ये काफ़ी पॉजिटिव हैं। PS5 India restock quantity to be substantial, क्योंकि हम लोग भी एक बार डिस्कॉर्ड पे गए थे, वीसी में हम बात कर रहे थे कि क्वांटिटी बहुत कम आने की उम्मीद है, बट इस ये चीज़ काफ़ी पॉजिटिव है। और जो पहले जो न्यूज़ आई थी PS5 India restock launch April end, तो वो भी काफ़ी पॉजिटिव है तुम सब के लिए। तो guys let's see, let's hope for the best. और क्या होता है जो भी हम होगा, जैसे ही कोई अपडेट मिलता है मैं कवर करूँगा। मैं बाकी रिटेलर से कनेक्ट कर रहा हूँ, प्रीपेड से कनेक्ट कर रहा हूँ एंड सबसे बड़े प्ले स्टेशन इंडिया हेड से। तो लेट्स सी गाइस क्या होता है, जो भी कुछ होगा मैं उस पर ज़रूर वीडियो बनाऊँगा और तुम सबको बताऊँगा। गाइस लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो और शेयर करो as much as you can, support करो गाइस। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। I will see you guys in the next one. Bye bye.